मधेपुरा की जादूगर पुलिस पकड़ के लाई बाइक, जब्ती सूची में वो बन गई पुरानी साइकिल। आज तक आपने जादूगर के हाथ की सफाई को देखा होगा। आज मधेपुरा संचार आपको मधेपुरा पुलिस की हाथ की सफाई दिखाएगी। 500 मीटर तक सड़क पर घसीट कर एक पुलिसकर्मी शराब तस्कर की बाइक को गम्हरिया थाना तक लाता है, लेकिन जब केस दर्ज करने की बात आती है तो तस्कर की बाइक पुरानी साइकिल में बदल जाती है। पुलिसकर्मी बताते हैं कि इस हाथ की सफाई की कीमत पंद्रह हजार वसूल की गई। हाथ की सफाई कलई खुलने के बाद सूचक दरोगा कहते हैं कि हम तो जूनियर हैं, बड़ा बाबू जैसा कहते हैं आदेश का पालन करते हैं, इस बार भी ऐसा ही किए हैं। खबर नहीं छापने के लिए वे पहले तो अपने बाल बच्चों की दुहाई देते हैं, फिर आवास पर मिलने की पेशकश भी करते हैं। मधेपुरा संचार जब उनसे सच उगलने को कहता है तो वे बस इतना ही कह पाते हैं कि हमने सिर्फ बड़ा बाबू के आदेश का पालन किया है। तो दूसरी ओर जब शराब की तस्कर की बाइक को थाना लाने वाली पुलिसकर्मी को इस हाथ की सफाई की जानकारी मिलती है तो वह भी अवाक हो जाते हैं। अब पूरा मामला समझिए। दिनांक 6 सितंबर 2022 को गम्हरिया बाजार की काली चौक पर पुलिस कर्मियों ने सिंहेश्वर थाना क्षेत्र के गिद्धा निवासी मनोज सरदार को बाइक के साथ हिरासत में लिया। बाइक के हैंडल पर लटक रहे झोले से और डिक्की से शराब जब्त किया गया। इसकी सूचना तत्काल उन लोगों ने अपने वरीय अधिकारी को दी। इसके बाद गश्त पर रहे दरोगा पांडे वहां पहुंचे और तस्कर और शराब को पुलिस की गाड़ी से थाना लेकर आए, जबकि चौकीदार तस्कर की बाइक को लेकर थाना कैंपस आए। प्राथमिकी हेतु दिए आवेदन में एएसआई कमलेश्वरी पांडे ने लिखा है कि वे संध्या गश्ती में थे, उसे सूचना मिली कि एक व्यक्ति साइकिल से देसी शराब लेकर निकलने वाला है। फिर वो वहां पहुंचते हैं तो पुलिस की गाड़ी देखकर साइकिल छोड़कर भागने लगते हैं। तब उसे पकड़ा जाता है और पुलिस गाड़ी से थाना लाया जाता है और उस पर मामला दर्ज कर जेल भेज दिया जाता है। बाइक के जगह साइकिल अंकित करने के संबंध में सूचक कमलेश्वरी पांडे कहते हैं कि हमने अपने मन से कुछ नहीं किया, बड़ा बाबू जो बोले हैं वही किए हैं, हम लोग कनीय अधिकारी हैं। वहीं इस संबंध में थाना अध्यक्ष अरविंद मिश्रा से जब पूछा गया तो उन्होंने कहा, हमें जो लिख कर दिया गया उस पर मामला दर्ज कर लिया गया, वैसे रुका जाए, हम आपसे मिलकर बात कर लेते हैं। मधेपुरा पुलिस की ये जादू है, जहां आज तक आपने जादूगर के हाथ की सफाई को देखा होगा, लेकिन आज मधेपुरा संचार के इस खबर को आप देखिए तो आप चौंक जाएंगे। ये पुलिस के हाथ की सफाई दिखाएगी। 500 मीटर तक सड़क पर घसीट कर एक पुलिसकर्मी शराब तस्कर की बाइक को गम्हरिया थाना लाता है, लेकिन जब केस दर्ज करने की बात आती है तो तस्कर की बाइक पुरानी साइकिल में बदल जाती है। हालांकि इस वीडियो के बारे में आप क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिए।